कहीं तो कोई चिंगारी लगी होगी शायद, बिना आग के धुआं उठा नहीं करता। जी हाँ, मैं बात करने वाली हूँ इन दिनों लगी उस आग की जिसने राजनीतिक सरगर्मियाँ बढ़ा दी हैं। और आग लगी है कौन सी? तो global hunger index 2023 की। खैर, राजनीति तो हमारा उद्देश्य है नहीं। हम इस टॉपिक की चर्चा अपने मुख्य पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर, उसके पॉजिटिव, नेगेटिव्स और आगे की राह को ध्यान में रखकर करेंगे, जिससे एक 360 डिग्री Analysis हो सके और किसी भी टॉपिक पर आपकी कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आ सके। लेकिन उसके पहले हेलो, नमस्ते and a very warm welcome to Notebook IAS. Notebook IAS की इस नई पहल में आपका स्वागत है, जहां हम किसी भी चर्चित टॉपिक की आपके मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर 360 डिग्री Analysis करने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं global hunger index 2023 के बारे में। मुद्दा क्या है कि लगातार तीसरे साल भारत की खराब रैंक आई है और सरकार ने लगातार तीसरी बार इसको खारिज किया है। खैर, खारिज करने के पक्ष और विपक्ष की भी चर्चा करेंगे, लेकिन पहले इस बात की चर्चा करते हैं कि global hunger index है क्या, इसे कौन जारी करता है, संकेतक क्या है, किन पायदानों पर, किन पैमानों पर इसे जारी किया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि global hunger index है क्या। Global hunger index राजनीतिक जो राष्ट्रीय, वैश्विक और क्षेत्रीय स्तर पर भूख की स्थिति बताने का एक सूचकांक है, जो यह बताता है कि किसी क्षेत्र में, किसी राष्ट्र में भूख की क्या स्थिति है। इसको जारी कौन करता है? तो जारी करता है आयरलैंड और जर्मनी के दो एनजीओस, नॉन जो गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं आयरलैंड और जर्मनी के, वेल्ट हंगर हिल्फे और कंसर्न्ड वर्ल्ड वाइड। इन दो संगठनों के द्वारा इस वैश्विक भूखमरी सूचकांक को जारी किया जाता है। जारी करने के चार आयाम होते हैं, कौन-कौन से? पहला होता है अल्प पोषण, दूसरा है चाइल्ड स्टंटिंग यानी कि ठिगनापन, तीसरा है चाइल्ड वास्टिंग यानी कि दुबलापन, और चौथा है शिशु मृत्यु दर यानी कि शून्य से पाँच वर्ष के बच्चों की अपने पांचवें जन्मदिन से पहले मृत्यु हो जाना। आगे चर्चा करेंगे इन पूरे टॉपिक्स के, इन पूरे स्कोर्स और उसमें क्या-क्या प्रावधान, क्या-क्या चीज़ें शामिल की गई हैं, इसको विस्तार से। लेकिन उसके पहले देखते हैं कि यह जो संगठन है वह एक स्केल जारी करता है, उस स्केल के आधार पर यह बताता है कि किस देश में भूख की क्या स्थिति है। स्केल में शून्य से लेकर सौ तक के आंकड़े होते हैं। जिस देश को शून्य मार्क प्राप्त होता है या शून्य रैंक प्राप्त होती है, उस देश में भूखमरी की समस्या बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि अत्यंत ही अच्छी स्थिति है। लेकिन जिनका आंकड़ा सौ के करीब होता है या सौ होता है, वहाँ पर एक्सट्रीम भूखमरी की समस्या है, अत्यंत ही खराब स्थिति है भूख से संबंधित। अब जानते हैं कि इन जो चार आयाम है उसमें क्या प्रावधान है। तो पहला जो हमारा आयाम है या संकेतक है अल्प पोषण का, उसमें ये बात की जाती है कि एक सामान्य मनुष्य को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जितनी कैलोरी लेनी चाहिए अगर उससे कम मिल रहा है तो उसको अल्प पोषण की स्थिति माना जाता है। पुरुषों के मामले में 2000 कैलोरी प्रतिदिन और महिलाओं के मामले में 1800 कैलोरी प्रतिदिन।
आगे चलते हैं, जो चाइल्ड स्टंटिंग है यानी कि जो ठिगनापन की स्थिति है, उसमें क्या होता है कि अगर बच्चे की उम्र के हिसाब से लंबाई कम रह जाती है तो इसको कहते हैं चाइल्ड स्टंटिंग। उसके बाद आता है चाइल्ड वास्टिंग यानी कि दुबलापन। अगर उम्र और लंबाई के हिसाब से बच्चे के वजन में कमी आ जाती है तो इसको कहते हैं वास्टिंग। और अंतिम जो है शिशु मृत्यु दर, मैंने पहले बताया कि शून्य से पाँच साल के बच्चों की कितनी मृत्यु हो रही है उनके पाँचवें जन्मदिन से पहले प्रति हज़ार पर, इनको आंकड़ों को इकट्ठा करके इस सूचकांक को जारी किया जाता है। अब जानते हैं कि भारत की इसमें स्थिति क्या है, तो भारत को इसमें 28.7 स्कोर के साथ में अत्यंत ही गंभीर श्रेणी में रखा गया है। ये लगातार तीसरी बार है जब भारत की स्थिति में खराब प्रदर्शन देखा गया है। 2021 में भारत को 101 रंग प्राप्त हुई थी, फिर 2022 में 107 और 2023 में यानी कि इस साल 111वीं रैंक प्राप्त हुई है। 125 देशों में 111वीं रैंक। मुद्दा इसलिए बहुत ज़्यादा उठ रहा है, आग की तरह फैल रहा है कि जो हमारे पड़ोसी देश हैं जो इन दिनों तंगहाली से गुजर रहे हैं, जैसे कि पाकिस्तान और श्रीलंका, इनकी रैंक हमसे बहुत अच्छी है। पाकिस्तान की बात करें तो उनको 102 रैंक प्राप्त हुई है इस सूचकांक में, और वहीं श्रीलंका की बात करें तो उनको रैंक प्राप्त हुई है 60। सोचने वाली बात है कि जो लोग, जो देश अभी दूसरे देशों पर अपनी खाद्यान्न के लिए और अपनी आर्थिक व्यवस्था के लिए निर्भर हैं, उनके देशों में इतनी अच्छी स्थिति और जो हमारा भारत है वहाँ पर इतनी खराब स्थिति। बहरहाल चलते हैं इनके पूरे मुद्दे के ऊपर जो हमारी भारत सरकार ने क्या पक्ष रखा है इसके बारे में देखते हैं। भारत सरकार में सबसे पहली बात तो कौन सा मंत्रालय इसको हैंडल करता है, तो महिला और बाल विकास जो मंत्रालय है वो इस पूरे मुद्दे पर अपनी नज़र रखता है और यह सुनिश्चित करता है कि देश में महिलाओं को और बच्चों को एक पोषण युक्त जो खाना है मिल सके और उनके स्वास्थ्य से संबंधित सभी गतिविधियों को देखता है। तो भारत के जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय जो है, इन्होंने इसको सिरे से खारिज करते हुए इस जो पूरे सर्वेक्षण और सूचकांक की जो पद्धति है उसके ऊपर सवाल उठाए हैं। सवाल क्यों उठाया गया है तो आगे हम फैक्ट के आधार पर चर्चा करेंगे कि इस सूचकांक में कहाँ कमियाँ हैं और भारत अपना पक्ष किस प्रकार से रख रहा है। सबसे पहले बात करें इस पूरे आंकड़े को इकट्ठा करने की जो मेथडोलॉजी है उसके ऊपर ही सवाल है। क्यों? क्योंकि यह जो पूरा सूचकांक है वो केवल 3000 लोगों के द्वारा फ़ोन कॉल पे बात करके या 3000 लोगों से बात करके इसको जारी किया गया है। जहां पर भारत हमारे यहाँ सात करोड़ लोगों का डाटा इकट्ठा करके पोषण ट्रैकर के माध्यम से हर साल अपने आंकड़े इकट्ठे करता है, वहाँ पर 140 करोड़ की आबादी वाले देश में केवल 3000 लोगों के डाटा के आधार पर इस सूचकांक को जारी किया गया है। पहला मुद्दा तो ये।
दूसरा मुद्दा ये कि हमारी सरकार की एक स्कीम है कि अगर कोई अंतर्राष्ट्रीय संगठन अपने यहाँ कोई सूचकांक जारी करता है तो उसे हमारी जो सरकारी एजेंसी है या हमारे सरकार के द्वारा जारी आंकड़ों का प्रयोग करना चाहिए। खैर, वेल्ट हंगर हिल्फे और कंसर्न वर्ल्ड वाइड इसको खारिज करते हैं। उनका कहना है कि हम किसी सरकारी एजेंसी के डाटा को उपयोग करने के लिए बाध्य नहीं है। चलिए इसकी भी बात अगर मान ली जाए तो अगर हम अपने यहाँ के डाटा और उनके डाटा की तुलना करें तो कहीं ना कहीं ये दिखाई देता है कि उन्होंने जो आंकड़े अपनी सूचकांक को जारी करने में प्रयोग किए हैं उनमें कहीं ना कहीं पर अपारदर्शिता है और कुछ पुराने आंकड़ों का प्रयोग किया है। कैसे? तो इस तरीके से कि भारत की जो शिशु मृत्यु दर है वह लगातार पिछले दो तीन वर्षों में कम होती आई है। अगर 2020 में शिशु मृत्यु दर 35 प्रति हज़ार थी तो 2022 तक वो 32 प्रति हज़ार हो गई है और जो 2023 के नए आंकड़े आने वाले हैं उनमें लगभग 24.4 प्रति हज़ार चाइल्ड जो मोर्टेलिटी है, शिशु मृत्यु दर है, वह होने की संभावना है। अगर इस दृष्टि से देखा जाए तो लगातार हम सुधार कर रहे हैं। दूसरा पक्ष ये भी बनता है कि जिस पाकिस्तान को हमसे अच्छी रैंक दी गई है वहाँ पर जो शिशु मृत्यु दर है वह पचपन दशमलव आठ है। जो प्रति हज़ार बच जो शिशु हैं उन पर पचपन दशमलव आठ शिशुओं की मृत्यु हो रही है। हमारे भारत के बत्तीस की तुलना में यही कहीं ज़्यादा है, फिर भी हमें इतनी ख़राब रैंक दी गई है और पाकिस्तान को इस रैंक में ऊंचा रखा गया है। चलिए आगे जो है ये पूरा सर्वेक्षण जो तीन हज़ार जो लोगों को के आधार पर इकट्ठा किया गया है वो एक गैलप संरक्षण सर्वेक्षण के माध्यम से इसको एकत्रित किया गया है, जो कि हमारे पोषण ट्रैकर से सात करोड़ के जो आंकड़े हैं उनसे कहीं ना कहीं अगर संख्या की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत ही कम है। अगला पक्ष ये भी बनता है कि जो हमारे यहाँ वास्टिंग है वो हमारे जो सरकारी आंकड़े हैं उस हिसाब से 7.7 प्रतिशत अगर है तो इस सूचकांक में जो वैश्विक भूखमरी सूचकांक है उसमें इसे लगभग 18.7 प्रतिशत दिखाया गया है। तो आंकड़ों में इतनी विभिन्नताएं कहीं ना कहीं ये दर्शाती हैं कि इस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने सही या नए आंकड़ों का प्रयोग नहीं किया है। अब जानते हैं कि भारत सरकार क्या मुहिम चला रही है इसके लिए। तो भारत में लगातार खाद्य आपूर्ति को बढ़ाने के लिए हम निरंतर प्रयास करते हैं। जहां हम एक समय में लोगों के दूसरे देशों के आयात पर निर्भर थे, आज हम यहां से हम दूसरे देशों को निर्यात कर रहे हैं। खाद्यान्न की दृष्टि से देखा जाए तो आंकड़ों के हिसाब से हम एक सौ अट्ठासी देशों में पैंतीसवें नंबर पर आते हैं। तो सोचने वाली बात है कि जो देश खाद्यान्न की उत्पादन और आपूर्ति में पैंतीसवें नंबर पर है वह भूख जैसी इंडेक्स में इतने पीछे कैसे हो सकता है। उसके बाद हमारे देश में जो योजनाएं चलती हैं जैसे कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, साथ के साथ राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, इसके तहत कम से कम पचहत्तर प्रतिशत ग्रामीण आबादी को और लगभग पचास प्रतिशत शहरी आबादी को इसमें कवर किया जाता है। मतलब सरकार इतनी बड़ी मात्रा में इस आबादी को भोजन और खाद्यान्न मुहैया कराती है। तो यहाँ पर भी खाद्यान्न की कमी से भूखमरी सूचकांक में हमारी रैंक को इतना खराब दिखाना बहुत ही संदेहास्पद लगता है। अगले तथ्य की तरफ बढ़ें तो मातृत्व वंदना योजना और जो है इंद्रधनुष, जो मिशन इंद्रधनुष जैसी योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसमें टीकाकरण के माध्यम से शिशु मृत्यु दर को रोकने का प्रयास किया जाता है। मातृत्व वंदना योजना के द्वारा गर्भवती महिलाओं को लगभग पाँच हज़ार जो है प्रति गर्भ जब वह पहले बच्चे और दूसरे बच्चे के गर्भ होने के समय, गर्भधारण के समय में दिया जाता है। इसको इसलिए दिया जाता है ताकि संस्थागत डिलीवरी हो सके, जो महिलाएं हैं ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में वो जाकर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी करवाएं, यानी कि हॉस्पिटल में जाकर बच्चों का जन्म हो, ना कि पुरानी परंपरा के हिसाब से घर में। अगर संस्थागत डिलीवरी हो रही है तो जाहिर सी बात है कि बच्चों के मृत्यु होने की संभावना कम हो जाती है। और आंकड़े भी बताते हैं कि हमारे यहाँ अब ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों को देखा जाए तो लगभग सत्तर अस्सी प्रतिशत करीब में इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी की जो आंकड़े हैं वो बढ़े हैं। इसका सब समग्र रूप से अगर पूरा अध्ययन किया जाए तो यही समझ में आता है कि हमारे यहाँ पर स्थिति सुधर रही है, खराब स्थिति नहीं है, स्थिति सुधर रही है, लगातार सरकार प्रयास कर रही है। एक सौ चालीस करोड़ की आबादी है, इतनी बड़ी आबादी को खाद्यान्न और सभी सेवाएं मुहैया कराना अपने आप में एक चैलेंज की बात है। फिर भी सरकार बहुत ही बेहतर तरीके से इसको ठीक कर रही है। हम मानते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी तो ज़रूर होगी। एक तो इतनी बड़ी आबादी है, दूसरी कहीं ना कहीं शिक्षा की कमी या डिजिटलाइजेशन का जो है ज्ञान कम होने की वजह से कई बारी लोगों को सही समय में सही जो नीतियां हैं उनका लाभ नहीं मिल पाता है। ये एक समस्या ज़रूर हो सकती है। लेकिन इतने बड़े वैश्विक सूचकांक में भारत की लगातार तीसरे साल ये स्थिति, तो फिर ये सोच पैदा करता है, सोचने की जो है बात है कि इतनी ख़राब स्थिति तो शायद हमारे यहाँ नहीं है। फिर भी अगर कोई कमी है तो उसको सुधार की ज़रूरत है। आगे की राह में हम यही कहेंगे कि जितनी भी नीतियाँ बन रही हैं उसका सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो सके, इसके ऊपर सरकार को ध्यान देना चाहिए। केवल खारिज करना एक पक्ष ना हो, हम अपनी कमियों को भी सुधार करें और बेहतर करने की कोशिश करें। तो चलिए आज के इस टॉपिक में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको इस global hunger index से संबंधित सभी जो पहलुओं पर एक नज़र डाली होगी और आपको एक कॉन्सेप्ट क्लैरिटी दी होगी। अगर आपको हमारी ये मुहिम अच्छी लगी है तो हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और निरंतर हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।